नमस्कार दोस्तों मैं जी कृष्णा चोहान आपका हकेन कुड़े सौक टेक में स्वावत करता हूँ लास्ट लेक्चर में हमने जाना कि C प्रोग्रामिंग में 6 तरीके के टोकान्स होते हैं और आज हम इस वीडियो लेक्चर में दो तरीके के टोकन्स यानि कि कीवर्ड और आइडेंटिपायर के बारे में जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं So what is keyword? Keywords are those words which meaning is already being defined by the C compiler यानि कि keyword हमारे वो words हैं जिसका मतलब C compiler को पहले से ही पता होता है यानि कि कुछ ऐसे शब्द जो हम अपने प्रोग्राम में लिखें और उसका मतलब हमारे compiler को पहले ही पता हो कि अगर user ने या फिर program जिसने लिखा है उस बंदे ने programmer ने particular ये word का use किया है तो इसका मतलब ये है जो हमारे keywords होते हैं उनका particular एक ही mean होता है और क्या होता है ultimately कि वो अपने reserved होतने हैं कि particular meaning के साथ ऐसा नहीं है कि हम उनको दुबार से define कर सके हैं वो एक बार compiler में define के जा चुके हैं इस keyword का meaning ये है और हमारे ansic के दौरा 32 keywords define है तो उन 32 keywords को मैं आपको आगे discuss करूँगा अभी हम keywords के बार में थोड़ी सी और एक चीज जान लेते हैं कि कुछ implementations जो कि ball and c और microsoft के c के दौरा keywords इसमें कुछ extra जोड़े गए हैं यानि कि 32 keywords से अलग जोड़े गए हैं आई हम देखते हैं कुछ keywords के name जो ansi के दौरा keywords है जैसे auto, to, go to, signed, unsigned, break, double, if, size of, void, case, as, int, static, volatile, care, enum, long, struct, while, const, extern, register, switch, continue, float, return, type, div, default, for, short, और union ये इस तरीके के हमारे ansi में keywords हैं अब बात करते हैं identifier के तो दोस्तों identifier के बारे में सबसे पहली बात मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि identifier भी एक c token है बिलकुल keyword की तरह और identifier हो सकता है हमारा कुछ collection letters का, digits का और underscore character का जैसे कि add underscore one, add underscore two ये सभी हमारे identifiers हो सकते हैं और कोई भी variable name आपका identifier हो सकता है अगर आप कोई lower character लिख रहे हैं जैसे कि a double add आपने small letter में लिखा है आपने lower case में लिखा हुआ है और वही add आपने uppercase में लिखा हुआ है तो दोनों identifier अलग-अलग create होंगे और हम basically identifier इस तरीके से चुंगते हैं कि वो हमारे समझ में आए आप मारे program के according जैसे अगर हम addition का program बना रहे हैं तो हम लिख सकते हैं number one, number two, add add में हम number one और number two को join करके लिख रहे हैं, addition करके लिख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बहुत important बात बताना चाहूँगा कि जो identifiers होते हैं special identifiers उसमें क्या होता है कि आपके किसी भी identifier से पहले underscore लगा हुआ होता है अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कोई भी identifier underscore से start नहीं हो सकता बट special identifiers के starting में underscore होता है और वो किसके द्वारा use किया जाता है systems programmers के द्वारा इसका reason बहुत ही simple सा है जो हमारे systems की name है बिल्कुल उस से conflict कर सकते हैं आपके वो identifiers जो कि आपके system programmer ने बनाए है तो बस इसलिए हमारे special identifiers से पहले हम underscore का use करता है तो दोस्तों identifier को construct करने के कुछ rules हैं जो कि इस तरह हैं सबसे पहला जो identifier में आप character यूज कर रहे हैं या तो वो alphabet हो या फिर वो underscore हो जैसे कि आप subtraction लिख रहे हैं तो subtraction में ऐसा आपका alphabet है आप ऐसा नहीं है कि one subtraction लिख सकते हैं या identifier नहीं होगा और आप पहला जैसे मैंने बता है पहला character आप alphabet या underscore लिख सकते हैं उसके बाद आप कुछ भी लिख सकते हैं चाहें वो letter हो या वो digit हो तीसरी बात है कि आप identifier को construct करते time सिर्फ और सिर्फ underscore का use कर सकते हैं इस special character की list में और आप किसी भी special character का use नहीं कर सकते और identifier आपका keywords नहीं होना चाहें क्योंकि keyword का meaning तो पहले से compiler को define है वो confused हो जाएगा इस वैसे identifier हम keyword use नहीं करते तो इस तरह से identifier को construct करने के कुछ rules थे तो दोस्तों आशा करता हूँ को आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो please एक like दीजिए इस वीडियो को अगर आपको कोई doubt है keyword या identifier में तो आप comment करके मुझसे पूश सकते हैं आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के शाद शेयर कर सकते हैं और अगर आपने ये चैनल अभी तक भी subscribe नहीं किया है तो please आप इस चैनल को subscribe कीजिए कर दो सकते हैं